मिलते हो जहां मोती समंदर खंगाल के, मुश्किल होता है वहां रास्ता जरा चलना संभाल के, और जो कुछ भी कहता हूं मैं आप सबसे वो अनुभव की बात है, पहुंचा नहीं हूं मैं यहां सिक्का उछाल के। नमस्कार साथियों, संडे Motivation Mantra में आपका स्वागत है और आज मैं आपसे एक बहुत ही प्यारी सी कमाल की कहानी शेयर करने वाला हूं। ध्यान से सुनिएगा, ये आपके जीवन को बदल सकता है। हुआ ये कि एक बार एक आदमी भटकता हुआ रेगिस्तान में पहुंचा और उसके पास खाने पीने की भी थोड़ी बहुत चीजें बची थी। भटकता रहा वो, भटकने में उसके हाथ से खाने पीने की जो चीजें थी वो भी खत्म हो गई और पानी एक बूंद उसके पास नहीं थी। रेगिस्तान में भटकता हुआ वो अपनी मौत का ही इंतजार कर रहा था कि अचानक एक दिन हुआ ये कि उसे एक किनारे में एक झोपड़ी दिखाई पड़ी। इस जो झोपड़ी है, जो हट है, ये वहां घुसता है, जाता है और झोपड़ी में जाने के बाद उसे वहां पर में एक हैंडपंप दिखाई पड़ता है। इसकी खुशी का ठिकाना ही नहीं, क्योंकि अभी तक इसको मृग मरीचिका, मिराज जिसे कहते हैं, वही मिलता रहा। मिराज क्या होता है बताऊं आपको मैं। जब आप रेगिस्तानी इलाकों में जाते हैं तो धरती वहां की सूर्य की रोशनी से ऐसे चमकने लगती है कि पानी का एहसास होता है, लेकिन जैसे ही पास जाते हैं तो वहां पानी नहीं होता। छलावा जिसे आप कह सकते हैं, इसका सामना लगातार उससे ही होता रहा। ये परेशान था। अब अचानक से उसे हैंडपंप मिलता है और ये हैंडपंप चलाता है, लेकिन ये क्या, हैंडपंप से पानी ही नहीं आ रहा, एक बूंद भी पानी उस हैंडपंप से नहीं निकलता। हताश होकर, थक कर ये जमीन पर गिर जाता है, पसीने से तरबतर, और उसे तुरंत ही झोपड़ी के किनारे में टंगी हुई एक पानी की बोतल दिखाई पड़ती है। उस बोतल के नीचे एक चिट्ठी लगी हुई है। ये बोतल नीचे खींचता है, सोचता है एक बोतल पानी पी करके कम से कम प्यास तो बुझ जाएगी, लेकिन साथ में जो चिट्ठी है पहले उस चिट्ठी को पढ़ता है। उसमें लिखा हुआ है कि इस बोतल पानी का उपयोग पीने के लिए मत करना, इसका उपयोग हैंडपंप से पानी निकालने के लिए करना। इस पानी को जब आप हैंडपंप में डालेंगे और हैंडपंप को चलाएंगे तो आसानी से पानी निकल आएगा, और पीने के बाद बोतल को वापस भर के चिट्ठी के साथ ऐसे ही यहाँ टांग देना। उस पर यह बात लिखी हुई है। ये आदमी सोचता है पता नहीं कौन ये लिख कर गया होगा, और अगर मैं पानी हैंडपंप में डाल दूं तो क्या पता वहां से पानी आए ही नहीं। ये सोचता है मैं इसे पीकर प्यास बुझाता हूं और निकल जाता हूं। लेकिन फिर इसको समझ में आता है कि ये भी नहीं पता कि रेगिस्तान कितना लंबा है, क्या पता हैंडपंप से पानी ही आ जाए। उस चिट्ठी में लिखी बात को ये मानने का सोचता है और उस बोतल पानी को हैंडपंप में उड़ेलता है। इसके बाद जब वह हैंडपंप चलाता है तो ये क्या, पानी की धार फूट पड़ती है। ये खुश होता है, पानी पीता है और उस बोतल में वापस से पानी भर करके उसे ऊपर रख देता है। जब ये बोतल ऊपर रख रहा होता है तो पास में एक और बोतल दिखाई पड़ती है जिसके भीतर एक चिट्ठी है। ये उसे निकालता है तो देखता है उसमें नक्शा है रेगिस्तान से बाहर निकलने का, और साथ में नीचे लिखा होता है इस नक्शे को याद करके इस चिट्ठी को इस बोतल में डालकर वापस ऊपर रख दो।
ये आदमी ऐसा ही करता है, उस नक्शे को याद करता है, बोतल में उस चिट्ठी को डालता है, उस नक्शे को डालता है, बोतल को वापस ऊपर रखता है। इतना करके वो बाहर जा रहा होता है कि रुकता है, पीछे मुड़ता है, वापस अंदर आता है और एक चिट्ठी में लिखता है वहां पड़ी हुई एक टुकड़ी ईंट से, और लिखता यह है कि ये सब काम करता है, भरोसा कीजिए। ये जो कहानी मैंने सुनाई दोस्तों आपको, ये हमारे जीवन की कहानी है। जब कभी हम काम करते करते थक जाते हैं और रिजल्ट नहीं मिलता, जब कभी हम तैयारी करते हुए थक जाते हैं और हमारा रिजल्ट नहीं आ रहा, हमें सफलता नहीं मिल रही होती है, तब हमारी स्थिति उस इंसान की तरह होती है जिसको कहीं एक बॉटल पानी मिल गया, ज्ञान की कोई एक बात मिल गई, कोई एक Motivation Mantra मिल गया। ये Motivation Mantra उस पानी में रखे हुए बॉटल के समान है जिसको आप अपने कर्म के साथ मिला करके अच्छे से अगर हैंडपंप चलाएं, मेहनत करें, तो आपको सफलता रूपी पानी की धारा मिलेगी। लेकिन करना क्या है, इस ज्ञान की बात को वापस वहीं पहुंचाना है जहां से और लोगों को फायदा मिले। आपको करना क्या है, ये जो Motivation Mantra आपके कर्म के साथ मिलकर आपको सफलता दिला रही है, इसे शेयर करना है। उस पानी में रखे बॉटल की तरह इसे यूज में लेकर के खराब नहीं करना है। और दूसरी बात, जब कभी आपको रास्ता मिल जाए, उस रास्ते को याद करना है और उस रास्ते पर चल पड़ना है। अंतिम बात, भरोसा रखना है कि ये सब काम करता है। Have a nice time, take care, bye bye.